हेलो स्टूडेंट्स, गुड मॉर्निंग। जैसा कि आप देख रहे हैं, आज आपका टॉपिक है sigmoid growth curve. Sigmoid growth curve इसे बोलते हैं, यहाँ पे हिंदी में देख रहे हैं सिग्मॉइड वृद्धि वक्र। अब देख रहे हैं ये जो डायग्राम देख रहे हैं आप, ये इस चित्र को ध्यान से देखिए। इसमें जो डायग्राम बन रहा है वो इस प्रकार की जो रेखा है ये एस आकार की हो जाएगी। ठीक है, कैसी रेखा है? कैपिटल एस, अंग्रेजी की जो एस अक्षर होता है उसके जैसी रेखा है। तो एस आकार की क्या हो रही है, यानी कि आपकी वृद्धि हो रही है। तो ऐसे डायग्राम को क्या बोलते हैं, ऐसे डायग्राम को बोलते हैं सिग्मॉइड। ध्यान रखना है। अब ये जो ऊपर कुछ एरो गया है, अंग का आकार या भार को प्रदर्शित करने वाला के करने वाली रेखा है। अंग का आकार या भार मतलब वजन और अंग का जो आकार होता है शेप, उसको ये कर रहा है प्रदर्शित। दूसरा देखना है, ये देखना है अब समय, ठीक है, ये टाइम हो गया। अब ये देखना जो रेखा पे ऊपर नाम लिखा हुआ है घातांक की अवस्था, घातांक अवस्था, इसमें जो घात रखते हैं उसकी ये अवस्था है। ये यहाँ पे लिखा अप्रगामी अवस्था, तो इसका मतलब होता है अप्रगामी, मतलब प्रगामी मतलब ये होता है कि दूर दूर से आने वाले लोग या दूर दूर से आने वाली वस्तु इस प्रकार से क्या कर रही है, वृद्धि कर रही है, ग्रोथ कर रही है। तो जैसे मान लो अंग का आकार या शेप, तो अंग का आकार कितना बड़ा है, कितना वजन हुआ है और कितने समय में बड़ा है, ये आपको ये पढ़ना है। मान लीजिए एक घंटा, दो घंटा, ठीक है, दो घंटा, तीन घंटा, चार घंटा, पाँच घंटा, इस प्रकार के ये घंटे हो गए। यहाँ पर अंग का आकार, कौन सा अंग का आकार बढ़ रहा है, अगर जो बढ़ रहा है तो उसकी वृद्धि कैसी हो रही है, किसी अंग की जो वृद्धि हो रही है वो एस आकार की हो रही है, एस घातांक की वक्र या अवस्था बोलेंगे। ऐसे डायग्राम को बोला जाता है Sigmoid Growth वक्र, सिग्मॉइड वृद्धि वक्र। एक आदर्श सिग्मॉइड वृद्धि वक्र संवर्धित कोशिकाओं एवं उच्च पादपों और पादप अंगों के लिए प्रारूपित या प्रदर्शित किया जाता है। तो ऐसा आकार देखना किसके लिए करते हैं प्रदर्शित, पादप के लिए करते हैं या पादप के अंगों के लिए किया जाता है, मनुष्य के लिए नहीं किया जाता है। इतना आप ध्यान रखिएगा। तो इसमें जो आप देख रहे हैं, मान लीजिए यहाँ से स्टार्ट होगा, हो जाएगा, तो यहाँ से कोई अंग का निर्माण हो रहा है, कितने समय में हो रहा है, यहाँ पर देखें पॉइंट कहाँ पे है, ये ये पॉइंट तो यहाँ पर छः घंटे हो जाएंगे। तो इसको इससे मैच करना, करना होता है। तो धीरे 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 ये वृद्धि कर रही है, एकदम ऊपर से तेजी से ये वृद्धि करेगी। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं ये दिया है, यहाँ पे इसका, इसका सूत्र दिया डब्लू वन बराबर डब्लू ओ ई आर टी। तो डब्लू वन का मतलब होता है अंतिम आकार, भार ऊंचाई संख्या, मतलब भार का हो या ऊंचाई का हो या संख्या का अंतिम आकार बोलेंगे। और यहाँ पर जो जो डब्ल्यू ओ दिया है इसे प्रथम आकार प्रारंभिक समय में बोलेंगे, ठीक है। और जो आर दिया, आर का मतलब होता है वृद्धि दर, टी मतलब होता है समय में वृद्धि, और आपका जो ई दिया है, ई मतलब होता है स्वाभाविक लघु गणिक गाणिक का आधार यहाँ आ, और, और जो आपका ओ दिया है, ठीक है, तो इसका मतलब होता है आर बराबर ए, एक सापेक्ष वृद्धि दर है तथा साथ ही पौधे नई पादप सामग्री को पैदा करने के लिए क्षमता को मापने के लिए होता है। तो इस प्रकार के जितने भी हमने जो आपके सूत्र में आपने देखे कि किसको क्या बोलते हैं, ठीक है, तो आपका ये यहाँ पे जो देख रहे हैं यहाँ पे कुछ नहीं है, सिर्फ आर दिया है, तो ई बराबर आपका स्वाभाविक हो जाएगा। तो इस प्रकार के जो सूत्र दिया है उसका ये पूरा भावार्थ दिया है या मतलब दिया, मीन्स दिया है, इसी के आधार पर क्या सवाल लगते हैं। तो आपने इसको समझ लिया है किस प्रकार का अंग का आकार बढ़ रहा है, जब बढ़ेगा तो ये वृद्धि बढ़ेगी ऊपर को, जब वृद्धि बढ़ेगी तब इसका ये ऐसा आकार का डायग्राम प्रदर्शित होगा। तो इस प्रकार से आपका टॉपिक ये फिनिश होता है, Sigmoid Growth वक्र, और इसको हम थ्योरी आपको सेंड कर देंगे, ठीक है। Thank you.